आपके कारोबार के लिए फंड और लून जुटाने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान बढ़ती महंगाई का एक और जटका लगने जा रहा है एक रिपोर्ट के मताबिक सिमेंट कमपनियां कीमतों में एक और बढ़तरी करने जा रही है क्रिसिल की एक रिपोर्ट के अनुसार इधन की बढ़ती कीमतों की वज़ा से लागत में उच्छाल का असर कम करने के लिए सिमेंट कमपनियां कीमतों में बढ़त की तैयारी कर रही है रिपोर्ट के अनुसार कमपनिया प्रती बैग 50 रुपे की बढ़ोतरी कर सकती है पिछले 12 महीनों में कमपनिया सिमेंट बैग में 390 रुपे की बढ़त कर चुकी है रिपोर्ट के मुताबिक रूस यूकरेन संकट और ऑस्ट्रेलिया की खरिद खदानों से उत्पादन पर असर से कच्चे माल की सप्राई पर काफी असर पड़ा है जिस से लागत में उच्छा लाया है महेंगे इधन से बड़ी लागत क्रिसल की रिपोर्ट के मुताबिक सिमेंट कमपनियों ने कीमतों में बढ़त की शुरुवात देश के कुछ हिस्सों में अपरल से शुरू कर दी है और आने वाले समय में देश की कीमतों में बढ़त लागू हो जाएगी रिपोर्ट के मुताबिक कीम्तों में बढ़त के लिए मुख्य रूप से रूस यूकरेन संकट की वज़ा से सप्लाई पर पढ़ने वाला असर है रिलीज के मुताबिक मार्च के महीने में पेट कोक की ग्लोबल कीम्ते पिछले तिमाही के मुकाबले 43 प्रतिशत बढ़ी है कीम्ते दिसंबर से फरवरी के बीच गिरावट दर्ज हुई थी हाला कि रूस यूकरेन संकट के साथ कीम्तों में एक बार फिर उचाल देखने को मिला है मई कच्चे तेल में पिछले साल के मुकाबले 89 प्रतिशत की बढ़त देखने को मिली है जिससे इधन की घरेलू कीम्तों में उचाल रहा है और ट्रांस्पोर्टेशन कोस्ट बड़ी है डिपोर्ट्स के मुताबिक देश में सिमेंट का आदा हिस्सा सडक मार्ग से ही एक जगा से दूसरी मांग पर भेजा जाता है जिससे लागत पर दबाव बन गया है उची लागत से मांग पर असर की आशंका क्रिसिल के मुताबिक पिछले वितवर्ष के पहले छे महीनों में मांग में तेजी देखने को मिली थी हाला कि बाद में मांग सुस्थ होई हाला कि उस वक्त बे मौसम बरसाथ और श्रमीकों की कमी की मांग पर असर पड़ाता फिलहाल सेक्टर को छोटे शेहरों में बन रहे किफायती घरों की योजनाएं से मदद की उम्मीद है और अनुमान है कि इस वितवर्ष में मांग 5-7 प्रतिशत के बीच रह सकती है हाला कि उची लागत की वज़ा से आशंका है कि मांग में एक सीमा से ज़्यादा बड़त नहीं होगी वहीं कीमते और बड़ी तो दबाव संभब भी है झाल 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 झाल